से आफ अहां आख आधी तैले माह्य वाहएक जगत को और को कसला कि स्वामें देखे शे और को को स्वामिहो तेरो मसा के वैट से नाथ इस आशगा, इस नाश चिना कि, से प्याचप, ढात मिने दानों नवाज्या, से बाहेक है, सिंस्टर गोपल मत शोय दॉपल, प्रेचरेश मतनते भागने से का पूसी भसी अरूरी प्रस्ण गर्षाrift कर्लादेश मोई फिर अस्थित्ते तेंडेश पहा मुईनरेonder प्रस्न गलत्रीक है ए नरूरी कि भष्ब थायत्य सर्बत्ण पर वांसी्ट्र सवजिय लुळद तो इस्तंब मा पनी चन मेले तो देखी न तो इस्तंब मा किन देखी दाईना तेरो जगदे इस्षोर तोल यो खंबामा पनी देख्छा तेरा इस्षोर लाई अब गफ लड़ावनी पनी योड़ा शीमा पूंच तो इले मात्र देख्छा श्यो इस्तंब मा तेरो इस्षोर लाई अईले तुरुंत तेरो शिर शोहं बिकत्त मानश्य शिरकाया धारामिते धारामिते अईले तुरुंत तेरो शिर धड़वाट अलग गरदेंचु तत पस्था तेरो शर्वश्षोहरी जस्मा अथी तलाई यत्रो भरसाच कसरी रक्षागरन शक्दोरच इस्प्रकार तेंत बलवान महा दैत्ते भागवान का परमप्रेरी प्रेमी प्रलाद लाई बार बार गाली गरदे शताउ दै क्रोध का कारण आपलाई रोकन सकेना हाथ मा खड़ गलीर शिमासन वाट दोड़ बड़ जोरले गएर त्यो खंबालाई एक मुक्का प्रहार गर्यों मुक्का प्रहार गर्यों तेसे समय खंबावात बड़ो भैंकर आवाज निष्किन लागयो गड़गड़ाट येस्तो लाक्त्य मानू ब्रह्मांड फुट्यों मैं रिशन दोनी जम लोकपाल हरको लोकमा प्वुगयो त्योँ सुनेरा ब्रह्मादी खोष्भाष्भाष ओडयो मानूँ षारा लोकमा प्रलय हो गड़श असा तो गड़-उझा लागयो जोड जोड़ एक्यो अस्तो आवाज निष्किन भैंकर आवाज शबिक्रमन पुत्रवदेश बधेप्शो रोजसा हिरन्य कशिपू प्रलादलाई मार्नका लागी भनेर बड़ो जोडले जम्टेर गयतर दैत्य सनापती लाई पनी भैभीद गरनेति अध्भूत एवं अपुर्ब घोर शब्द लाई शुनेरा अबातो शुनेरा बड़ आयो Però एता उता दाय बाया हैरनला यह स्तो आवाज ईस्तो घोर कभंड करा आयो क्या हिपानी देखने शके नदा अपयह ईता हैर च आवाज कहा बाट निष्कियस्त आवाज त्यसे शमय शत्यम बिधातुम निजवरित्य भाशितं व्याप्तिम्च भूते श्वकिले शुचात्मन अद्रिश्यताद भूतं रूपम उद्धुहन इस्तमे शवायम नन्रिम्रिगम नमानुषम हम अफना श्यवक्य प्रलाद को वर्म्मघ को वारे शत्यसाविद्गरत रागाम स्त्यम अधातुम गुच्त भूम्म्रे भूतुम् न द्वार भित्र न द्वार वाईर अनि तिम्रो न दिनमा न रात्मा यस्प्रकार ब्रह्मा को श्रिष्टिय अंतर गतका कुने इपनी वस्तुले न न न रले न जल चरले न थल चरले न पशूले न देवताले प्रह्मा यस्प्रकार ब्रह्मा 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 यस्प ते गर्ना व्याप्तिम् च भूते शो रशमस्त पदार्थरमा जगत का हरेक पदार्थमा इश्वरको वाश चाफ नो व्यापकताच यो प्रमालिद गर्ना शवाको भित्र रएको त्यो खंबावाट बढ़ो बिचित्र शोरुब धारन गरेर भागवान रशिम्म दे प्रकटुन वयो यस्प्रकार भागवान रशिम्म दे त्यो हिरंडे कश्यपुको शवामा प्रकटुन वयो वाको शोरुप इस्तम्बे सवायम त्यो इस्तम्म वा प्रकार भगवान नर्शिमदेव प्रलाद को बचन शत्य गरन प्रलाद ले अधियो खंब आपनी मैले मेरो इश्वरलाई देख चू एती बंदे नुभाई को एतियो भगवान खंबावाट प्रकट भाईदे नुभायो यह वंदा परम दयालू को नशक्ष्ण प्रलाद भालक शिशु पांच वर्शको आयो तेस्ता शिशु ले बलेका अब बचाबची ले बंदे आले वनेर तेला गंबिरुप मानली देनी उंत्यों अधियो अधियो भगवान ले भाएपानी मेरा भग्त ले बोली शके पचाली भगवान ले बाहर बाहर इस ता बिव इंने स्तान मामृ देख लेकर सक्षो भक्तर को प्रतिज्ग हए राखते न का लागी भक्तर न शत्य पार इन का हमें बार आओ प्रतिज्गेंक आपनने तो महा बारत में बारत में बारत ह 쿠मा औरन्य प्लान प्रेम के स्झारे पो आरजन को मृत्याओ और भगवान श्यम्ले आयूद उठाओन नंस भगवान अप्रतिज्यालीन वादियो महावारत को युद्ध मा अथी आरूट हो दिना मेरा हाथ मा आयूद होने साई न युदिस्टेर लेग अर्जन दुर्यदन चैनागरन वेलामा एक तर्फ अक्षवणी नारायनी श्यन अनि एक तर्फ मो तिए बिना आयूद हाथ अतियार न लिकना अब तो अतियार लिन प्रतिया गरेका भागाणी बिष्वपिताम अले एक तो यात भली भागाणी आयूद उठांचन न वय ऑर्जन मार्चन उट्र्जन अर्जन मार्चन दुट्यदन वन अनि मार्थ जर्ण उट्र्ण भाग्तको त्योब बचन शृवित गर्ना का लागी वने बागवानले हापनॉ बचन सत्य शावित गर्ना का लागी भणने अपनो प्रतिज्ञा त्याक्षिक आयरा घ्बुरे वज घ्वाजन अपयरे उफ। आए आए भिष्मले भगवान लाई आवंत्रित गर्ण वयों एक देखन परेको तियो एक विरो इच्या यह तो मिरो लग्शे तियो कि भागवान कति महान ужас nanya suvριatti safety like you can understand आपने भागवान नार् श्यमदेव चिप ब्रह्मा को बutan survival प्रलाध को बता शत्य शाब जब ब्रह्मा को बचन शत्य उष्वनेघा नम्रिगम्न मानुषम्न सिंगन मां चे अध्तशयूरुप मा प्रकाटू अनि प्रलाद को बचन शत्य शावित गर्न भनेर इस्तंब वाठ त्यो खंब वाठ प्रकट नुवयो उग्रम बिरम हा विष्णम ज्वालांतं सर्वतो मुखं नर्शिंह विष्णम भाद्रम मृत्यूर मृत्यूम् नमामिहं भगवान एस्तो हनोंत्यों उग्रम बिरम हा विष्णम ज्वालांतं SARVतो मुखं कश्तो प्रकार्को नुँच वन्दा उग्रा वन्फ bus विष्णम ज्वालांतं भनेको अग्नीका ज्वालाले यूक्त हन्फ कि अभवतिक जगतमा की भीषण हुना शखिंच की भाद्र हुना शखिंच तर भागवान को दिभ्यता भागवान को अलाव कि भागवान भीषणम भाद्रम बड़ भीषण हुनुँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँ श्वयम् भयम् भय पनी जुवाट भय भी तुन्च डर पनी जसलाई देखेशी थर थर कापचा मृत्युर मृत्युम् मृत्युका पनी जो मृत्यु श्वरुप नुन्च नमामिहम् इस्ता अध्भूत श्वरुप मा प्रकटुन बयो प्रलाद को क्लेश नाश गरनका लागी प्रलाद क्लेश नाश आया याही पुन्या चतुर दशे पुजयत तत्रयत नेन हरे प्रलाद मग्रत हा कि प्रलाद को क्लेश नाश गरनका लागी श्रियरी जो पैशाक शुक्ल चतुर दशे को दिन अभिर्भवत उन बयो पवित्र तिथिमा त्या प्रकट वहर प्रलादवाथ पुजी तुन वयो शेवी तुन वयो येस प्रकार भगवान कु दिभ्य श्वरुप वागीशा यश्य वदने नर्शिम दे भगवान येस तो अधवत श्वरुप जसका वागीशा यश्य वदने जशको मुखमा भागदेवी सरस्वति उनुंतियो बदने लक्ष्मिर यश्य चवच्य शी लक्ष्मी रिदयमा शंवित भाईर बिराजमान उनुंच अनी प्रलाद रिदया लादम जो प्रलाद का रिदयला अलादित गरने शंतुष्ट पारने उनुंच विद्या विदारनम भक्तर को अविद्या दूर गरने शरत इंदूरुचिंबंदे पारिंद्रम बदनम हरिम शरत कालिंचंडरमा शमान अंग शोबायुक्त शिम्म बदन्धारन गरनुभैका केशब ध्रित नरहरी रूप जय जगदी शहरे जय जगदी शहरे जय जगदी शहरे जय जगदी शहरे भगवान केशब ध्रित नरहरी रूप जय जगदी शहरे जगदी शहरे जगदी शहरे जय जगदी शहरे जगदी शचंडरमाप भगवान प्रकटुन वहुँज्च शमय भर्णिकशिप यू आवाज kangवाट आयो भनर हैताउ तआ आवाज को सुरोतलाई खट दय तियो त्या क्म भै आत्रवात निक निष्किदै अधुत प्राणी जब दर्शन भयो शोचन लागो अहो नायम्रेगो नापि नरो बिचित्र यतन्य मनुष्य हो नपसु फेरियो निर्शिंग को रूप मा इस्तो अलवकिक जीव को आयो जा समय हिरन्य कशिपू यह सोच दैथियो पहली बुजा यह समय बिलकुल अगाड़ी भगवान रशिंग मदेब खड़ा हुन भयो त्यो श्वरूप अत्यादेक भयावना पगालेको शुन समान पहलो बढ़को आखा भयको अनी यह यह गर्दन भरप कपाल रोंभयको इता उताती लहरां दैथियो कपाल रो शिंग को कस्तों अनी तिक कपाल हरो बड़ो विकराल देखिने दारी तरवार तरह लपलपाउदै गरेको छुराको धार शमान तीखो जिवरो अली टीडा परेका आखिभव दारून मुख मंडल कान निस्चलेवम माथिको ओठ अली उठेको अली फुलेको नाख खुलेको मुख पहाळको गुफा शमान अधुद्ध बड़ो भयंकर तर बड़ो भद्र शोरूप थियो बड़ो भद्र शोरूप थियो भगवान शिंग देवको शुंद्धानी बड़ो तुजुक लाक्ष वक्त भागवात तरू बड़ो भयंकर शोरूप थियो तर बड़ो भद्र थियो योह भगवात्ता एस्प्रकार बिशाल शरीर श्वर्ग कोई इस्पर्श गरने गर्दन अली मोटो र अलिस्षानू छाती बड़ो चौडा कमर बड़ो पातलो चंद्रमाका किरण समान शेताश्यता रौवरू शारा शरीर मा चमकने चारई तिरवाट श्वयो भुजारो फैलियेको ठुला ठुला नख आयोद को काम गरने नंग ठुला ठुला आयोद समान भागवान को छोमा पुगने सहास कसाईलाई भयन चक्रा आदी आपना नीज आयोद था बजरा आदी अन्ने श्रिष्ट सस्त्र द्वारा सारा दैत्ति दामर दान भरलाई भागावन भयोई हिरन्य कशेबू शोचन लाग्यो पक्काई पनी माया भी विष्णुले मलाई मा अधर नकालागी यस्तो ढंगर चे कोन पर च तर एसको चला की मिरो अगाडी चल दैन यस प्रकार वंदय यवं शिम्मनात गर दैति राज हिरन्य कशेबू हात मा गदाली र नर्षिम्भ भगवान तर्फ दोडियो नर्षिम्भ भगवान लाई मार नर्षिम्भ भगवान आख्रमण गर्न भनेर आगात गर्न भनेर तर जसरी पुतली आगोमा गयर आगोमा परेर अदर्शियोंच तेसाई गरी त्यों दैति भगवान को तेज भित्र कां गयर हरायो थाई बहे न जसरी बढ़ो तेजले बलेको आगोमा पुतली गर जुम्मे पछाडी तेहीं शमस्त शक्तियवं तेज का आश्रय भगवान लाई प्रहार गर्न भनेर आगात गर्न भनेर दोडेर गय को हिरन्ने आक्षित बिलेन भयो हरायो भगवान को तेज मां समाहित भयो श्रिष्टिको प्रारंबमा आपनो तेजले प्रलाई का निमित्तबुत तमगों रुपी घोर अंदकार लाई पनी प्यूने एस्ता भगवान मजब हिरने का शेपो गयो तेजले समेटियो तेज में हरायो तेज्ता भगवान स्रुल्रण शिंगा पत्य लए बड़ो कुरूद ले आपनो गधाले बड़ो जोर ले घुमायर प्राहारगर भगवा नर्शी मदेवलाई प्रहार गर्दा जसरी गरूड ले शर्प लाई शमाच्छन जसरी बिरालो ले मुशालाई शमाच्छन त्यसे गरी भगवा ले गदासाय त्यो दईत्य लाई हात ले चपक शमातन भयो और खेलन लागन भयो जसरी क्रिडा गर्दा गरूड ले भिरालो मुषा शंग खेल ज़िए घर लो को पकड़ माई शक्या शेकर मुषा ए विरालो ले की घर सत है शमाध्या ज़री शोड़ें छाने यहार शेटिया के अपयाच्वरी चुट्ट होग्रारा शेटिया जाने घर शोड़े मुषमाध्या अवह हो पंद भल्ले भल्ला फ पईले हरण गरी शकेगो थियो अनि जब भागवान ले शमात्न उंत्यों त्यों हिरण ने कशिपुलाई बड़ो खुशी बादल वाठ अले बाईर निश्केर येर तेर ताली बजाउन लागते जब भागवान रशिंग को चंगल वाठ पंजाब आठ त्यों असुर छुड त्यों आत्यों डराएर अफेरी बादल पचाडी लुक न जान थे त्यों समय शवई लोकपालरू बादल मा लुकेर युद्ध येर न लागे शोरग को लोक तमाकी थिये न जब भागवान को हाद वाठ हिरण याक्चे छुड त्यों बड़ो डराउं थे हिरण ने युटें वा मेरो बल वेर्यवाट डराएर आपनो आधवाट नर्शिमाले छोड़े दिये को हो येस्तो बिचार गरतियोर त्यों थकान आधी त्यागे र युद्ध का लागे धाल तरवार लेर फेरी भगवान नर्शिम मतिर दोडन थे समय बास्तर बढ़ो ब्येगले त तर छोमा पर्णपनी शंगता हैं थियो तब भगवान ले बड़ो उच्च शोर्मा प्रचंड एबं भहिंकर ठास गरन बयो जसले हिरन कशिपुगो आखा बंद बयो तर बड़ो ब्येगले दोडेर भगवान ले शमात्न बयो जसरी शर्पले मुशा लाई शमाते जसरी हि हिरन्डे कशिपुगो शरीर लाई एक हाथ मां समात्यर तियो हिरन्डे कशिपुगो छाला जस्मा बजरको चोटले पनी कोतार ना पनी खोसरी ना पनी शक्यको थिये न आपनो पंजा भगवान नर्शिमदेव को पंजा बाठ निश्की नका लागी बड़ो जोर जोर ले चाट पंटाओ देव भगवान ले सबाको द्वार मा लगेर आपनो काख मा राखेर खेल खेल मा उस्क्यों हिरन्डे कशिपुगो शरीर मा नंगाण लागन वहयो भगवान ले कि या नंगाण लागन वहयो तेसको शरीर मा हिरन्डे कशिपुगो लाई बर ब्रह्मा ले देखा एक एक बरदान सम्षाओ दै अनी एक एक बरदान पुर्तिगर दै अन्यायत पकोचैन नितमाथी ब्रह्मा का हरेक वचंत सत्य भएका चन्नी या समकी मास समेत पुर्षतमाश लायावान गरेर ब्रह्मागो श्रिष्टिवंदा बाईरको मास मलमास अधिक मास येस तो समय पारेर संध्याको समय मा द्वार मा न भित्र न बाईर अकाश मा न जलमा न थलमा काख मा एस प्रकार आखेर चीरन वने रा शूरोगर्न वहयो श्रुनरष्श पुराणमा प्रशंगाउंस बाख्था वहागवात तरो जव भगवान न न न रम दे वलेतियो हिरन्य'काशप लायी चीरन वने रा शूरोगर्न वहयो चीर्ण बने शुरुगर्द आखेरी हिरन्य कषप बड़ू मधूर मुष्कुरायो हाश्न लागयो तेसको मुष्कान देखेरा बागवान नर्षीम दे प्रश्न गरनुँछ थे अशुर्राज किन हाश्त है अशुर्राज? वेले एक समय मेरा दिन बलवान थिये शमय मेरा पक्षया माथ इंद्र बज्र प्रहार गरते त्योवाजर मेरा शरीर का स्वान माय माइन जसरी पगलिंतियो आज मेरा शमय प्रतिकुल भयो शमय प्रतिकुल भय का कारन के बायोता? यह वान्दा जावा हाथ का नंगपनी बज्र भंड़क थोड़। जो मेरो शरीर मेरो चाला बजरले बजरले बिदेनी न कश्पर न शंब के लिएक कुरला अगर опасाई। तो मेरो शरीर आज नंगले बिदेनी होदै गज्टते कwegen भागान नर्षिम देव। आत्ना जागन वेयो तेसको शरीर या जशरी। गरुर्ले महा विष्धारी शर्पलाई चीरेर दोई टुक्रा वनाऊचन ते सहिगरी भगवान रशिम देवले ते हिरन्य कश्यपको शरीर लाई च्यातेर ते सको आंध्रा निकालेर गलामा माला जसरी लगाएर ते माला जसरी लगाऊँदा ते रक्तले ती सफेद एकदम शेता शेता चंद्रमाका किरन शमान देखिने ती दारी हरू ती रों हरू रक्त लोहित भगे राता राता भगवान ले ते हिरन्य कश्यपको आंध्रा मणी निकालेर माला बनाऊनु भयोर भगवान जती जती क्रोध मा आऊनोंच ते ते शरीर बिकराल मुदाईश नर्षिम पुरान मा प्रशंगाऊँच ते हिरन्य कश्यपूत तो दुई चिरा भगवान यो नंको बीच मा दुई चिरा अड़क्यों भगवान दाया बाया हिर्दे उन्च अशूर का गयो चिरन हात टक्टक्यों दा नंका चेब बाट दुई चिरा भगवान भगवान ते रहने कशय को हिम्मद भगवान लप लपाउँदे गरेको जिब्रो ले मुख को दुबई कुना चाड़दे होनों त्यो रगत का चिटाले वाको मुखे भगवान गरदन का कपाल अरू राता रा अरू आतिलाइ मारे गलामा आंध्रा को माला लगाये का मृगरा समान शिम्वा समान भगवान को शोबातियो आपना तिका नंगले इरंडे कशेप को कलेजो निकाले रा जमिन मा फाल देन भयो हजारं दैत्त्य दानव हात्मा सस्त्र लियर भगवान माथी प्रार्थना भगवान ले आपना भुजा रूपी शेना ले इब नंग रूपी सस्त्र ले सबई तर्फ दोड़ाई दोड़ाई कन सबई अशुरर को बदगर्न भयो ते समय भगवान रशिम्वा को गर्जन ले शारा त्रयलोकी नई थर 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 कापडई थियो भगवान ले जब शीर हलावन ऊंत्यों भगत भावबतरओ उआ का ती शीर हलावंदा खेरिये रों कपाल आदीले बादल तितर वितर होंते बादल पछाडी लुके का द्यवताहरू तितर वितर होंते भाईमा लड़ते पछारेंते जहाज वाट भाईमा जहरते एक्षिन अगाडी शम्मा ति द्यवताहर लाई हेरन ने कशेपू सग डर थियो अवत भागवान को विकराल सोरूप अध्भूत सोरूप देखर भागवान सग पो डराऊना लागे कशेई को छेवमा परने आड़ भाईन वानका नेत्र ज्योतिले नेत्रवात निष्केका ज्वालाले शुर्य आधिक ग्रह को तेज़पनी फिका भयो वानको स्वास को धक्काले समद्र छुपद भयो वानको सिंगानादले भाईविद भयर दिग्ग जरू पड़ू अडबड़ाउन लागे वाँको गर्दन का कपाल संगटक रायर दिवताहर का बिमान अस्त बेस्त बए शोर्ग डगमगायो वाँको हेंड़ आखेरी खुट्टाले धर्तिमा मार परदा आखेरे भोकम पाउन लागे व ब्येगले परवत्त हरू उचलन लागे उफ्रीन लागे परवत्त हरू इस्तान शर्न लागे वागो तेज का कारण आकास्त था सारा दिशारू देखिन छोड़े जसरी हमले शुर्यमा क्याई समय हेरियो भने सारा जगत अंदकार महे लाग्च तेशाई गरी नर्शिम देव को अगाडे सारा जगत अंदकार महे भयो ये समय नर्शिम भगवान को शामना गरने कोई थियन कुरोध जन्जन बड़ दाई थियो एरन्ने कशेब को रासवामा उच्छ शिमासन मागाई र विराजमान होन भयो तेश समय उआको अत्यंत तेश पुण एबं कुरोध युकत भहिंकर मुख मंडल देखेरा कोसे यको बने सास वैन वाको छो मागाई र शेवागरने भागवान श्वयम प्रकट वन वायको चतर शेवागरने शेवक्वाइ तयार सेनन बगत भागवत र श्वरुप्पेस्त भिकरालेस्त अध्वत्त तीव जब स्वर्ग का देवियर लाई थावयो कि तिने लोक लाई पीडा दिने मुर्तिमान पीडा को मुर्तिमान शुरूप हिरने कशेपू युद्धमा भागवान को हादवाट मर्योतवा आनंद को उलास ले सबय खुचिबय बार बार भागवान माथे पुष्प पुष्प गरन लागे आकासमा बिमान बाटाय का भागवान का दर्शनारति देवताहर को भीडले आकास अध्यार भयो देवताहर को आगमन संगय धोल नगरा आदी बजन लागे गंदर्वराज गाउन लागे अफ्षरारू नाशन लागे स्प्रक्यस्मय ब्रह्मा इंद शंकरादी दिवतारिशी पित्री शिद्ध विद्यादर मानाग मनु प्रजापती गंदर्व अफ्षरा चारण यच्च किम पुरुष ब्यताल शिद्ध किन्नर एवं शुनननन कुमुदादी भागवान का शवई पार्श दरूतियां आए शवई दुई हाज जोडर शिम वासनमा बिराजमान अत्यंत तिजश्वी श्री नर्शिम्म देभको इस्तुती गरन लागें कि पुल करने पार्श एवई पार्श दिए हाज़ कि जब कि अजान आए लागें